दोस्तों, अगर हम सिर्फ इतना कह दें कि अखरोट खाने से सेहत में सुधार होता है तो यह शायद अखरोट की शान में गुस्ताखी होगी, क्योंकि अखरोट खाने से जो फायदे होते हैं उन्हें अगर शब्दों में बयान करना शुरू कर दें तो शायद पूरा दिन निकल जाए। अखरोट नसों को अंदर से बंद होने से बचाता है। अखरोट एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन होने की प्रक्रिया को रोकता है। एलडीएल कोलेस्ट्रॉल बुरा होता है, यह सबको पता है, लेकिन जब एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन हो जाती है तो यह और भी ज़्यादा बुरा बन जाता है। नॉर्मल कोलेस्ट्रॉल के मुकाबले ऑक्सीडाइज्ड कोलेस्ट्रॉल नसों के अंदर ज़्यादा जमता है, लेकिन अखरोट कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन होने की प्रक्रिया को रोकता है। इससे नसों का अंदर से बंद होने का खतरा कम होता है। अखरोट हार्ट अटैक से बचाता है। अखरोट में ओमेगा थ्री फैट दूसरे और किसी भी ड्राई फ्रूट के मुकाबले ज़्यादा होती है। 28 ग्राम अखरोट में 2.5 ग्राम ओमेगा थ्री फैट होती है। ओमेगा थ्री फैट हार्ट अटैक से बचाती है। पुरुषों को एक दिन में 1.6 ग्राम ओमेगा थ्री फैट जरूर खानी चाहिए और महिलाओं को एक दिन में 1.1 ग्राम ओमेगा थ्री फैट जरूर खानी चाहिए। यह मैं पौधों से मिलने वाली ओमेगा थ्री फैट की बात कर रहा हूँ। 15 से 20 ग्राम अखरोट खाकर आप अपनी इस ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं और हार्ट अटैक से बच सकते हैं। अखरोट heart disease, type two diabetes, Alzheimer disease और कैंसर होने के खतरे को कम करता है। अखरोट खाने से शरीर में इन्फ्लामेशन कम होती है, यानी अंदरूनी सूजन कम होती है। अंदरूनी सूजन अगर लंबे समय तक बनी रहे तो इससे heart disease, type two diabetes, Alzheimer disease और कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती हैं। अखरोट में पॉलीफेनॉल्स नाम के पदार्थ होते हैं जो इस अंदरूनी सूजन को घटाते हैं और इन सभी खतरनाक बीमारियों से बचाते हैं। अखरोट आपकी आंतों में रहने वाले अच्छे बैक्टीरिया की संख्या को बढ़ाते हैं। अगर आपकी आंतों में रहने वाले अच्छे बैक्टीरिया की संख्या में कमी आ जाए तो इससे ना सिर्फ आपका पाचन खराब होता है, बल्कि इससे आपके शरीर में इन्फ्लामेशन पैदा हो सकती है और आपको कुछ गंभीर बीमारियां लग सकती हैं, जैसे मोटापा, हार्ट डिजीज और कैंसर। लेकिन अखरोट खाने से आपकी आंतों में रहने वाले अच्छे बैक्टीरिया की संख्या में वृद्धि होती है, जिससे आपकी संपूर्ण सेहत में सुधार होता है और आप गंभीर बीमारियों से बचे रहते हैं। अखरोट खाने से ब्रेस्ट कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर और कोलोरेक्टल कैंसर होने का खतरा कम होता है। अखरोट में इलेजिटेनिन्स नाम के पदार्थ होते हैं जो शरीर में इन कैंसर्स को होने से रोकते हैं। अखरोट खाकर आप अपनी डायबिटीज को कंट्रोल में कर सकते हैं। अखरोट में जो तेल होता है वह डायबिटीज को कंट्रोल करता है। अगर एक बड़ा चम्मच अखरोट का तेल हर रोज खाया जाए तो इससे खून में शुगर का लेवल आठ परसेंट तक कम हो जाता है। अखरोट खाने से हाई ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर है वह लोग अगर 28 ग्राम अखरोट रोजाना खाते हैं तो इससे उन्हें अपने हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में बहुत मदद मिलेगी। अखरोट खाने से दिमाग तेज होता है। अखरोट में पाई जाने वाली पॉली अनसैचुरेटेड फैट, पॉलीफेनॉल्स और विटामिन ई यह तीनों दिमाग में सूजन को घटाते हैं। अखरोट खाने से अल्जाइमर्स की बीमारी में सुधार होता है, याददाश्त बढ़ती है और घबराहट कम होती है। अखरोट खाने से पुरुषों की पौरुष शक्ति में वृद्धि होती है, इससे स्पर्म हेल्थ बढ़ती है और मेल फर्टिलिटी बढ़ती है। अपनी समर्था के हिसाब से दो से पाँच अखरोट रोजाना खाने चाहिए। दोस्तों, अगर आपको अखरोट खाने से कोई और भी फायदा हुआ है तो ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।